इस फिल्म का पिछला भाग the nun जहां समाप्त हुआ था, ये कहानी उसके तीन साल बाद की है। अगर आपने Conjuring Universe का पिछला भाग नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखते हैं Conjuring Series का अगला भाग Annabelle Creation. फिल्म की शुरुआत एक गुड़िया बनाने वाले शख्स सैमुअल से होती है। सैमुअल जब गुड़िया बना रहा होता है तो कोई दरवाजे पर एक चिट्ठी छोड़ता है जिस पर लिखा होता है कि मुझे ढूंढो। ऐसे ही आगे उसे और चिट्ठी मिलती है और तभी पर्दे के पीछे से छुपी एक बच्ची बाहर आती है जिसका नाम Annabelle होता है। तभी उसके डैड वहां आकर उसे ढूंढ लेते हैं और दोनों आपस में खेलने लगते हैं। Annabelle की माँ भी फिर वहां आकर अपनी बेटी के साथ खेलने लगती है। अगले दिन जब पूरा परिवार चर्च से होता हुआ वापस घर आ रहा होता है तो रास्ते पर उनकी कार खराब हो जाती है। टायर में से नट निकल कर सड़क पर आ जाता है और जल्दबाजी में Annabelle उसे उठाने जाती ही है कि अचानक एक कार से उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो वहीं मारी जाती है। इस दर्दनाक घटना के बारह साल बाद सैमुअल और उसकी बीवी एस्थर अपने घर में छह अनाथ लड़कियों को शेल्टर प्रोवाइड करते हैं ताकि उनकी जिंदगी जीने का उन्हें भी एहसास हो। उनमें से एक लड़की जैनिस जो पोलियो नाम बीमारी से जूझ रही होती है, लेकिन सैमुअल ने कई साल पहले ही अपनी वाइफ के लिए स्टेयर लिफ्ट बनाया था जो अब जैनिस के काम आ सकती है। जैनिस को Annabelle का कमरा दिखता है कि तभी सैमुअल वहां आकर उसे उस कमरे से दूर ही रहने को कहता है। जैनिस की दोस्त लिंडा उसे बुलाती है ताकि वो दोनों एक कमरे में साथ रह सके। कुछ देर बाद सभी बाहर खेलने चले जाते हैं। ये देख जैनिस काफी उदास होती है, लेकिन पीछे धीरे धीरे Annabelle की आत्मा उसी के पास आ रही होती है। जैनिस जब मुड़ती है तो वहाँ कोई नहीं होता सिवाय दरवाजा हिलने के। रात को जब सब सो रहे होते हैं तो जैनिस को दरवाजे से आवाज आती है। जब वो वहाँ देखने जाती है तो नीचे एक चिट्ठी पर लिखा होता है मुझे ढूंढो, ठीक जैसे Annabelle अपने डैड के साथ खेलती थी। बाहर आने पर उसे Annabelle के कमरे के बाहर एक और चिट्ठी मिलती है। उसे लगता है कि बाकी लड़कियां उसके साथ खेल रही हैं, लेकिन दरवाजा अपने आप ही खुल जाता है। तो फादर से माफी मांगकर जैनिस कमरे के अंदर चली जाती है, जहां उसे कई सारे खिलौने दिखते हैं और उन्हीं में से एक घर से बने खिलौने के पास एक चाबी होती है। जैनिस को अंदर एक क्लोसेट से आवाज आती है जिसके की होल पर वो उसी चाबी का इस्तेमाल करती है, जिसके अंदर Annabelle की गुड़िया होती है, लेकिन वो दरवाजा बंद कर देती है और आगे देखने लगती है कि दरवाजा फिर अपने आप खुल जाता है। डर के मारे वो एक कपड़े से गुड़िया को ढक देती है, लेकिन इस बात से अनजान की गुड़िया हवा में होकर उसी के पास आ रही होती है। जैनिस जब खिड़की से बाहर देखती है तो नीचे से सैमुअल ठीक उसे देख लेते हैं। जैनिस कमरे में जाती ही है कि पीछे Annabelle का भूत उसे कपड़े में लपेट कर उसी के पास धीरे धीरे आ रहा होता है और पास आते ही वो गायब हो जाती है। ये देख जैनिस डर जाती है और सीधा भागते हुए अपने कमरे में डर के मारे सोने लगती है। अगले दिन लिंडा खेलते हुए सीढ़ियों के नीचे देखती है जिसके अंदर एक कमरे होने का दरवाजा होता है। वहीं कैरल और नैन्सी बाकी लड़कियों के साथ एक फार्म हाउस देखने जाते हैं, जहां वो सभी मिलकर वहीं रखे हुए एक स्केयरक्रो के साथ मजाक करने लगते हैं। लेकिन नैन्सी ये देख रही होती है कि कैसे स्केयरक्रो का मुंह उसी को देख रहा होता है। वहीं लिंडा सीढ़ियों के नीचे वाले कमरे में छुप जाती है कि तभी उसे पीछे से आवाज आती है। जब वो अंदर देखती है तो वहाँ Annabelle गुड़िया बैठी हुई होती है। गुड़िया के ठीक पीछे एक शैतान खड़ा हुआ होता है जिसको लिंडा अच्छे से देखने की कोशिश कर रही होती है और तभी वो शैतान अपनी शक्तियों से लिंडा को डरा देता है, जिस कारण वो बाहर आ जाती है। पीछे कैरल और नैन्सी उसको ढूंढ लेते हैं। दरअसल ये सारे हाइड एंड सीक खेल रहे थे, जिस कारण लिंडा यहाँ पर छुपने आई थी।
वहीं सैमुअल सिस्टर के कमरे में सामान पहुंचाने वाले छोटे से एलिवेटर को ठीक करते हैं। कुछ देर बाद उन्हें वहां सिस्टर की लाई एक तस्वीर दिखती है। सिस्टर बताती है कि ये तस्वीर रोमानिया के गुमनाम नन्स के कन्वेंट में खींची थी, जिनका बाहर की दुनिया से कोई संपर्क नहीं रहता, लेकिन वो इन तीनों के काफी करीब थी। तभी सैमुअल को उन्हीं के बीच में एक अंधेरे में छुपी शैतानी नन दिखती है, जिसको हमने पिछले भाग the nun में देखा था। हालांकि सिस्टर को उस नन के बारे में कुछ मालूम नहीं होता है। रात को कैरल और नैन्सी मिस म्यूलिन्स का मजाक उड़ा रहे होते हैं, यह कहकर कि वो सारे दिन बिस्तर पर लेटी रहती है और रातों को शिकार करने निकलती है। तभी उन्हें बेल रिंग की आवाज सुनाई देती है। उन्हें लगता है कि मिस मुलिन शिकार पर निकल चुकी है, लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि कोई उनका जवाब नहीं दे रहा है तो वो डरने लगते हैं और उनकी टॉर्च भी अचानक बंद हो जाती है। तभी कोई भूत घंटी लिए उनके पास धीरे धीरे आने लगता है। जैसे ही उन्हें लगता है कि वो चली गई, तभी अचानक एक भूत उन पर हमला कर देता है। उनकी आवाज सुन सब जाग जाते हैं। नैन्सी कहने लगती है कि मिस मुलिन्स यहाँ पर आई, जिस पर सैमुअल बोलता है कि उसकी बीवी तो कई सालों से चल ही नहीं सकती है। अगले दिन सिस्टर मिस म्यूलिन से मिलने जाती है और जेनिस भी वहां आकर उन्हें चुपके से देख रही होती है। सिस्टर को वहां Annabelle की तस्वीर दिखती है, जिस पर मिस म्यूलिन अपनी बेटी के खोने का दर्द बयान करती है। लेकिन जब वो पानी पी रही होती है तो सिस्टर उनका चेहरा शीशे में देख लेती है, जो कि एक प्लास्टिक से कवर होती है। जेनिस बातों को सुन वहां से जाने लगती है और दीवार पर लटकी Annabelle की फोटो एक गुड़िया के साथ देखती है, जो गुड़िया उसे उसके कमरे में मिली थी। जेनिस जब उस फोटो को अपने पास लाकर देखती है तो उसे अंधेरे में Annabelle की आंखें चमकते हुए दिखती है, ठीक उस शैतान की तरह। तभी उसे Annabelle के कमरे से गाने की आवाज सुनाई देती है। वहां जाने पर वो उस गाने को बंद कर देती है और तभी वहां लिंडा भी आ जाती है, जो पूछती है कि ये कमरा किसका है, जिस पर जेनिस बताती है कि ये कमरा मिस्टर और मिस म्यूलिन की बेटी का था, जो शायद मर चुकी है। लिंडा वहीं रखे एक खिलौने से खेलती है जो सीधा डॉल के ऊपर जाकर लगती है, लेकिन थोड़ी देर बाद लिंडा देखती है कि वो गुड़िया ठीक उसे ही देख रही होती है। डर के मारे वो वहां से फिर जाने का फैसला करती है, लेकिन जेनिस वहीं रखे Annabelle के सामानों को देखने में लगी होती है। तभी जेनिस को खिड़की के पास Annabelle की आत्मा दिखती है। Annabelle कहती है कि क्या तुम मेरी मदद करोगी, जिस पर जेनिस पूछती है कि तुम्हें क्या चाहिए। तभी शैतानी रूप में Annabelle कहती है कि तुम्हारी रूह। डर के मारे जेनिस भागती है, लेकिन ठीक पीछे शैतान आ चुका होता है। जेनिस चिल्ला रही होती है लेकिन उसकी कोई आवाज नहीं सुनता और वो स्टेयर लिफ्ट से बैठकर नीचे की ओर भागने लगती है। बाद में उल्टा स्टेयर लिफ्ट ऊपर की ओर आने लगता है और सामने Annabelle का भूत खड़ा होता है, लेकिन जब वो ऊपर पहुंचती है तो वहाँ कोई नहीं होता और माहौल एकदम शांत हो जाता है। तभी शैतान अपनी ताकत से जेनिस को हवा में उड़ा देता है। नीचे सबसे पहले उसका जूता आता है और बाद में खुद जेनिस। अगले दिन हॉस्पिटल से आई जेनिस का दूसरा पैर भी घायल हो जाता है। जेनिस सिस्टर को बताती है कि कल रात को वो गिरी नहीं थी, बल्कि किसी ने उसे नीचे फेंका था, एक बुरी शैतान शक्ति ने, जो उसे शिकार बना रही है क्योंकि वो कमजोर है। जिस पर सिस्टर उसका हौसला बढ़ाते हुए कहती है कि बुरी शक्ति कमजोर मन का शिकार करती है, न कि कमजोर शरीर का, और कि कैसे वो यहाँ पर हर किसी से ज्यादा ताकतवर है। उसी रात लिंडा अपने दोस्त से कुछ देर बात करती है कि अब उसे अकेले सोना पड़ेगा, लेकिन दोनों आपस में खुद के खिलौने बदलते हैं याद आने के लिए। लिंडा जब ऊपर आती है तो Annabelle का कमरा का दरवाजा अपने आप खुल जाता है। जब वो की होल से झांकती है तो अंदर गुड़िया कुर्सी में झूल रही होती है, लेकिन दरवाजा खुलने पर वहाँ कोई नहीं होता है।
डर के मारे फिर वो अपने कमरे में बॉल गन से खुद को बचाने में लग जाती है। कुछ देर बाद ही उसकी फेंकी बॉल गन को कोई पकड़ लेता है और जुड़ी वायर ठीक ऊपर की ओर जाने लगती है। अचानक कोई गन को खींच लेता है और भागते हुए सीधा लिंडा के पास आने लगता है। लिंडा डर के मारे बिस्तर पर कंबल ओढ़कर सो जाती है। अचानक बत्ती भी बंद हो जाती है और बेड हिलने लगता है। नीचे देखने पर लिंडा को किसी के पैर के निशान दिखते हैं जो सीधा नीचे वाले बेड पर जा रहे होते हैं। जब वो दूसरी तरफ झांकती है तो उल्टा वो Annabelle डॉल उसे ही देख रही होती है। शैतान का हाथ आता हुआ देख वो डर जाती है और पूरी रात बिना हिले वहीं सो जाती है। अगले दिन सिस्टर जेनिस को बाहर लेकर धूप खिलाने लाई होती है। जेनिस दूर बाकी लड़कियों को खेलता हुआ देख आराम करने लगती है कि तभी कोई उसके चेयर को जोर की हिला देता है। जेनिस घबराई हुई होती है और आगे ओल्ड बार्न के दरवाजे को अपने आप खुलता हुआ देखती है। तभी पीछे से सिस्टर व्हील चेयर को तेजी से नीचे ले जाने लगती है। पीछे मुड़ने पर पता चलता है कि वो सिस्टर के अवतार में शैतान होता है जो सीधा बांध के अंदर जेनिस को अंदर फेंक देता है। बार्न के अंदर सभी सामान अपने आप उथल पुथल करने लगते हैं। तभी माहौल एकदम शांत सा हो जाता है और जेनिस को सामने Annabelle अलग ही स्टाइल में बैठी हुई दिखती है जो सीधा रेंगते हुए उसके पास तेजी से आती है और उसके मुंह के अंदर काला रक्त डाल देती है। चिल्लाने की आवाज सबको सुनाई देती है और जब सब वहाँ आते हैं तो जेनिस बिल्कुल ठीक होती है। मतलब Annabelle ने अब उसे पूरा भूतग्रस्त यानी पोजेस्ड कर लिया होता है। लेकिन लिंडा को कुछ सही नहीं लग रहा होता है और ये सभी बातें लिंडा रात को बाकी लड़कियों को बताती है कि कैसे जेनिस Annabelle के रूम में गई थी जो मिस्टर और मिसेस मिलन की बेटी का था जो अब इस दुनिया में नहीं है और तब से ही कुछ अलग हो ही जा रहा है। लेकिन कैरल वहां आकर कहने लगती है कि लिंडा अपनी ओर ध्यान करने के लिए ये बातें बोल रही है और उसे अपने कमरे में जाकर सोने को बोलती है। अगले दिन अकेले बैठी लिंडा को देख सैमुअल उससे बात करता है कि परेशानी बताने से समस्या कम भी हो सकती है, जिस पर लिंडा बताती है कि उसकी दोस्त जेनिस आजकल कुछ अलग व्यवहार कर रही है और उसने बताया था कि उसने आपकी बेटी को भी देखा है। सैमुअल कहता है कि उसकी बेटी तो आज से कई साल पहले ही गुजर चुकी है। लिंडा बताती है कि जेनिस उसके कमरे में गई थी जहां उसे एक सफेद कपड़े पहनी गुड़िया डॉल मिली। सैमुअल भड़क जाता है और कहने लगता है कि उसे डॉल को छुपा दिया था और वो जेनिस से कहे कि डॉल से वो दूर ही रहे। सैमुअल जब अंदर आता है तो उसे गुड़िया डाइनिंग टेबल पर बैठी हुई मिलती है और तभी पीछे जेनिस आती है जो अपने पैरों पर चलने लगती है। जेनिस फिर धीरे धीरे एक शैतान में बदल जाती है। सैमुअल हाथ में क्रॉस लिए खड़ा होता ही है कि वो शैतान उसकी सभी उंगलियों को एक एक करके दूसरी तरफ कर देता है और सैमुअल जोर की चिल्लाने लगता है जिसकी आवाज बाहर सभी लोगों को सुनाई दे जाती है। सिस्टर जब अंदर आती है तो उन्हें मिस्टर मुलिन की हालत कुछ इस तरह दिखती है मानो जैसे उनके शरीर से आत्मा ही निकल चुकी है। शैतान ने उनका भी राम नाम सत्य कर दिया होता है। वहीं बाहर लिंडा देखती है कि कैसे जेनिस अपने हाथों में लिए डॉल के साथ खेल रही होती है। रात को जब जेनिस सो रही होती है तो लिंडा उसके पास रखे Annabelle डॉल को उठा लेती है और एक लालटेन लेकर भागने लगती है। सिस्टर बाहर ही लिंडा को देख लेती है। वहीं लिंडा के पीछे कोई आ रहा होता है लेकिन मुड़ने पर वहाँ कोई नहीं होता है। ऐसा एक बार फिर से होता है। लिंडा भागकर एक कुएं के पास आकर डॉल को अंदर फेंक रही होती है कि तभी वहाँ सिस्टर आ जाती है। लिंडा बोलती है कि इसी डॉल ने जेनिस को बदला है और मिस्टर मुलिन को इसी डॉल ने मारा है और तभी वो गुड़िया को नीचे कुएं के अंदर फेंक देती है। इससे पहले वो वहां से जाते लिंडा को कुएं के अंदर से आवाज सुनाई देती है कि तभी कोई उसे अंदर खींचने लगता है। लिंडा को बचाकर सिस्टर और वो दोनों वहां से भागने लगते हैं। लिंडा अंदर आकर जेनिस को बताती है कि उसने डॉल को फेंक दिया है। तभी वो देखती है कि डॉल तो वहीं पर लेटी हुई होती है। सिस्टर फिर सबको जेनिस को ढूंढने को कहती है और डॉल को लेकर सीधा मिस मुलिन के पास जाती है, जो ये डॉल को देखकर बिल्कुल डर सी जाती है। मिस मुलिन कहती है कि वो शैतान वापस आ गया है और सिस्टर को पूरी कहानी बताने लगती है कि जब उन्होंने अपनी बेटी को खो दिया था तो उन्होंने उस शक्ति से प्रार्थना की जो उन्हें उनकी बच्ची से मिला सके, बात करा सके और इस घर में वापस ला सके, और हुआ भी ऐसा ही। लेकिन एक दिन उनकी बेटी ने इस गुड़िया के अंदर हमेशा रहने की इजाजत मांगी, जिस पर उन्होंने हाँ कर दिया और फिर उसकी शक्ति बढ़ गई, जिस कारण वो अपनी बेटी की झलक भी देख पा रहे थे। अपनी बेटी की आत्मा घर में खेलता हुआ देख वो काफी खुश थे, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास हुआ कि वो उनकी बेटी Annabelle नहीं है। एस्तर फिर बाइबल और क्रॉस लिए अपनी बेटी को देखने जाती है और तभी उनकी बेटी अपने शरीर को खींचकर एक शैतान में बदल जाती है। सैमुअल घर आके देखता है कि उस शैतान ने उसकी बीवी की एक आंख ले गया होता है। मिस मिलन बताती है कि वो एक शैतानी शक्ति थी जो उनकी बेटी Annabelle का रूप लेकर उसके शरीर में रहना चाहता था और कि कैसे वो शैतान डॉल से जुड़ा हुआ था, जिस कारण उन्होंने चर्च से मदद ली और उसे एक कमरे में बाइबल के पन्नों से बंद कर दिया। वहीं बाकी लड़कियां जेनिस को ढूंढ लेती है, जो उन पर एक नाइफ से हमला कर देती है। सिस्टर मदद के लिए उन्हें फिर पुलिस को फोन करने को कहती है। मदद बुलाने के बाद उन्हें फिर घंटी की आवाज सुनाई देती है जो मिस मुलिन के कमरे से आ रही होती है। वहां पहुंचने पर उन्हें जमीन पर खून दिखता है और तभी दीवार पर लटकी हुई उनकी लाश, जिनके नीचे का शरीर गायब हुआ होता है। सिस्टर जब बाकी बच्चों को ढूंढ लेती है तो वहां पोजेस्ड जेनिस नाइफ के साथ आ जाती है। सिस्टर प्रेयर करने लगती है और तभी उन्हें पता चलता है कि वो तो हवा में प्रेयर कर रही है। शैतान अपनी शक्ति से उन्हें दीवार पर दे मारता है। दोनों बच्चे जब भाग रहे होते हैं तो पोजेस्ड जेनिस लिंडा को पकड़कर अंदर खींच लेती है। लिंडा खुद को एक कमरे में बंद कर लेती है छुपने के लिए। वहीं बाहर कैरल गाड़ी को स्टार्ट करने लगती है, जिसकी रोशनी से नैन्सी को दूर खड़ा स्केयरक्रो दिखता है, जो उसी को देखते जा रहा होता है। तभी वहाँ केट आ जाती है और सभी बांध के अंदर भागने लगते हैं। कैरल के अंदर आते ही बाहर नैन्सी को स्केयरक्रो दिखता है, जो मिस मुलिन की लाश की तरह खड़ा होता है। दरवाजा अचानक बंद हो जाता है और कैरल वहीं फंस जाती है। कुछ देर बाद स्केयरक्रो हरकत करने लगता है और उसके अंदर से एक शैतान निकल कर आ रहा होता है। रोशनी धीरे धीरे जाने लगती है। कैरल खुद को एक बल्ब के भरोसे बचाती है कि तभी वो शैतान बल्ब को भी तोड़ देता है और वो शैतान उल्टा लटक कर कैरल को देखने लगता है। कैरल डर के मारे वहां पहुंच जाती है जहां पर सैमुअल अपने सभी खिलौनों को बनाता था। आवाज को सुनकर नैन्सी वहां कैरल को ढूंढ लेती है और उसे बचा लेती है। वहीं लिंडा एलिवेटर में बैठकर सीधा मिस मिलन के कमरे में आ जाती है। लिंडा टॉर्च से वहां पर मिस मिलन की लाश को देखती है और अचानक वो रेंगते रेंगते उसके पास आने लगती है। बच बचा कर लिंडा वापस ऊपर की ओर आ जाती है, लेकिन जेनिस को देख वो डर के मारे Annabelle के कमरे में छुप जाती है, जहां जेनिस उसी को ढूंढ रही होती है। लिंडा को पीछे Annabelle डॉल बैठी हुई मिलती है जो उसे देख रही होती है। तभी जेनिस भी उसे वहां ढूंढ लेती है और पोजेस्ड हुई जेनिस लिंडा को मारने जा रही होती है कि तभी वहां सिस्टर आकर जेनिस को रोकती है।
जेनिस सिस्टर पर हमला करती है तो वो डॉल से खुद को बचाकर पोजेस्ड हुई जेनिस के गले में क्रॉस की माला डाल देती है और जेनिस को डॉल के साथ ही उस क्लोसेट के अंदर बंद कर देती है। शैतान अपनी पूरी शक्तियों का इस्तेमाल करके घर को उथल पुथल करने लगता है। सभी बाहर एकदम डरे हुए होते हैं और घर का पूरा कल्याण करके शैतान शांत हो जाता है। अगले दिन फिर वहाँ पुलिस आ जाती है जो क्लोसेट के अंदर देखते हैं, जिसके अंदर से जेनिस तो गायब हो चुकी होती है लेकिन डॉल वहीं पर होती है। फादर घर को पवित्र कर देता है और बताता है कि शैतान इस डॉल को जरिया बनाकर इस दुनिया में आता है, लेकिन जब शैतान ही कहीं और चला गया है तो इस डॉल से क्या डर। फादर उनसे पूछता है कि किसी को अब ये प्यारी डॉल चाहिए जो कि इनमें से किसी को नहीं चाहिए होती है। सिस्टर लिंडा और बाकी बच्चे अनाथ एक और घर की ओर रवाना हो जाते हैं जो उन्हें बिना बोझ समझे रख सके। वहीं सेंटा मोनिका शहर के एक अनाथ आश्रम में एक हैगन्स परिवार किसको गोद लेने आया होता है। वो और कोई नहीं बल्कि जेनिस होती है, जिसको उस शैतान ने अभी भी पोजेस्ड कर रखा होता है। हैरानी की बात तो ये होती है कि जेनिस उन्हें अपना नाम Annabelle बताती है, जो ये नाम उन्हें भी काफी पसंद आता है। लेकिन इस कहानी के बारह साल बाद उसी शहर में जॉन नाम का शख्स अपनी गर्भवती बीवी के आने वाले बच्चे के लिए एक तोहफा लाया होता है, जिसके अंदर और कोई नहीं बल्कि Annabelle डॉल होती है। और जिस हैगन्स परिवार ने जेनिस को गोद लिया होता है वो तो इन्हीं के पड़ोसी निकलते हैं। लेकिन दो साल गायब होकर शैतान की पूजा में शामिल होने के बाद Annabelle बड़ी होकर वापस अपने घर आती है और अपने ही गोद लिए माँ बाप को जान से मार डालती है और मिस हैगन्स की आवाज पड़ोस में जॉन की बीवी मिया को सुनाई दे जाती है। किस्मत का खेल ऐसा हो गया है कि अब Annabelle शैतान का वापस आना तय हो चुका है। देखते रहिए Conjuring Universe का अगला भाग।